विभा दुल्हन के जोड़े में बहुत खूबसूरत लग रही थी। उसकी सहेलियां उसे छेड़ते हुए कहने लगी, देख तेरा दूल्हा कितना जच रहा है, तुम्हारी जोड़ी तो बहुत प्यारी लग रही है, तुम तो नज़र उठाकर उसकी ओर देख भी नहीं रही हो। विभा बनावटी गुस्से से अपनी सहेलियों की ओर देखने लगी। वैसे भी मेहमानों की भीड़ में उसे रौनक की ओर देखते हुए शर्म सी आ रही थी, लेकिन मन ही मन वह भी सोच रही थी कि मौका मिलते ही नज़र भरकर अपने दूल्हे को एक बार देख ले। वैसे तो शादी की वीडियो और फोटो बाद में ही मिलने ही वाली थी, लेकिन इस पल को भी वह जी लेना चाहती थी। उसने चोर निगाहों से रौनक की ओर देखा तो उसका दिल जोर से धड़क गया। सच में उसका दूल्हा बहुत ही हैंडसम लग रहा था। बहुत ही धूमधाम से उसका विवाह संपन्न हुआ। विदाई में वह माता पिता के बिछड़ने के गम में खूब रोई, लेकिन फिर भी उसकी आंखों में अपने नए भविष्य के सपने भी झिलमिला रहे थे। विभा और रौनक की शादी को पंद्रह दिन हो चुके थे। धीरे धीरे विभा घर परिवार में घुलने मिलने की कोशिश कर रही थी। उसके ससुराल में उसके एक विधवा जेठानी नयनतारा और ससुर दीनदयाल जी ही थे। उसके जेठ जी एक रोड एक्सीडेंट में गुजर चुके थे। मायके की तरफ से कोई था नहीं तो वह ससुराल में ही रह रही थी। वैसे भी विभा के ससुर दीनदयाल जी बड़े नेक इंसान थे और वह अब अपनी बड़ी बहू को बेटी की तरह मानने लगे थे। उसकी हर ज़रूरत का ध्यान रखते थे। नयनतारा भी बहुत ही मधुर स्वभाव की थी और वह विभा के साथ भी बहुत मीठा व्यवहार करती थी। हाँ, विभा को यह देखकर थोड़ा अजीब जरूर लगता था कि वह रौनक से ज़रूरत से ज़्यादा ही खुलकर बातचीत करती थी। खैर, अभी तो वह इस परिवार में नई नई आई थी तो उसने इन सब बातों पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। देखते ही देखते उसकी शादी को साल भर हो चुके थे और अब वो माँ बनने वाली थी। ऐसे समय में नयनतारा हमेशा विभा से यही कहती थी कि मैं तुम्हारी बहन के जैसी हूँ, मैं तुम्हारा खूब अच्छे से ध्यान रखूंगी। उसकी बातें सुनकर विभा को भी बड़ा अच्छा लगता था कि ससुराल में उसे जेठानी के रूप में बहन का प्यार मिल रहा है। महीने भर के बाद विभा ने एक प्यारी सी बेटी को जन्म दिया। घर में खुशियां ही खुशियां छा गई थी और रौनक भी अपनी बेटी पर बहुत प्यार दुलार लुटा रहा था। विभा को लगता था जैसे उसके जीवन में जिंदगी की हर खुशी है। देखते ही देखते उसकी बेटी पाँच साल की हो चुकी थी और अब वह स्कूल भी जाने लगी थी। एक बार विभा अपनी बेटी को लेकर मायके गई हुई थी। इसी बीच उसके मोबाइल पर स्कूल से मैसेज आया कि दो दिनों के बाद उसकी बेटी के स्कूल में कुछ टेस्ट होने वाले हैं, तो वह तुरंत ही अपनी बेटी को लेकर मायके जाने के लिए निकल गई। उसने घर पर किसी को कुछ नहीं बताया क्योंकि वह सबको अचानक से पहुंचकर सरप्राइज देना चाहती थी। घर पहुंचते पहुंचते रात हो गई थी। उसने अपने पर्स में पड़ी हुई चाबी से घर का दरवाज़ा खोला। घर पहुंचकर उसने देखा कि पूरे घर में अंधेरा था, बस उसके कमरे में हल्की रोशनी थी। उसने जैसे ही बेडरूम का दरवाज़ा खोला तो रौनक की बाहों में नयनतारा थी। यह दृश्य देखकर विभा की आंखें फटी की फटी रह गई। वह गुस्से से चिल्लाते हुए बोली, रौनक, यह सब क्या हो रहा है? नयनतारा अपने कपड़े ठीक करते हुए उठ खड़ी हुई। विभा ने आव देखा न ताव और नयनतारा के गाल पर एक जोर का तमाचा मारते हुए बोली, जेठानी जी आप तो मेरी बहन बनते बनते सौतन बन गई, यह सब हो क्या रहा है?
मेरे ही बेडरूम में मेरे ही पति के साथ तुम्हें ऐसे मुंह काला करते हुए शर्म नहीं आई? नयनतारा इस थप्पड़ से बौखला गई। वह गुस्से से चिल्लाते हुए बोली, तुम्हारा पति अभी यह कुछ ही सालों से बना है, लेकिन हमारा रिश्ता ज़्यादा पुराना है, तुमसे ज़्यादा यह मुझसे प्यार करता है। नयनतारा को ऐसे खुलेआम अपने पति पर अधिकार जताते देखकर विभा का चेहरा गुस्से से लाल हो गया। वह जैसे ही उस पर हाथ उठाने के लिए आगे बढ़ी, वैसे ही रौनक बीच में आ गया और कहने लगा, ये तुम क्या कर रही हो? विभा ने उसे भी एक जोर का तमाचा मारते हुए कहा कि मैं क्या कर रही हूँ, यह मुझसे पूछने वाले तुम कौन होते हो? तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया, पहले यह बताओ। अरे अगर तुम्हें इसी के साथ सुकून मिल रहा था तो तुमने मेरी ज़िंदगी बर्बाद क्यों की? इतना कहकर वह फूट फूट कर रोने लगी। रौनक ने नयनतारा को कमरे से बाहर जाने का इशारा कर दिया। नयनतारा मुंह बिचकाते हुए कमरे से बाहर चली गई तो रौनक विभा के कंधे को हौले से छूते हुए बोला, सुनो ना, ऐसे रो मत, देखो तुम मेरी पत्नी हो। विभा ने झटके से उसका हाथ अपने कंधे से हटाया और लाल लाल आंखों से उसे घूरते हुए बोली, खबरदार जो तुमने मुझे हाथ लगाने की कोशिश भी की। अगर तुम मुझे अपनी पत्नी मानते तो तुम अपनी बड़ी भाभी के साथ ऐसी काली करतूत कभी ना करते। उसके स्वर में इतना दर्द था कि पत्थर का दिल भी रो पड़े, लेकिन रौनक पर तो जैसे कोई असर ही नहीं हो रहा था। वह चिकने घड़े की तरह हंसते हुए बोला, देखो बात कुछ भी हो, समाज की नज़रों में तुम ही मेरी पत्नी हो और हमेशा तुम ही मेरी पत्नी रहोगी। और भैया के जाने के बाद से भाभी का ध्यान रखना मेरा फर्ज बनता था। विभा गुस्से से फुफकार उठी और कहने लगी, तो तुमने अपनी भाभी से शादी कर ली होती अगर इतना ही फर्ज निभाने का शौक था तुम्हें? रौनक गुस्से में चिल्लाते हुए बोला, तुम ये सोच भी कैसे सकती हो कि मैं किसी विधवा औरत से शादी करूंगा? अरे दो पल को मौज मस्ती करना अलग बात होती है, समाज में पत्नी के साथ सिर उठाकर चलना अलग बात होती है। मेरे सारे दोस्त मेरा मजाक उड़ाते कि मैंने एक विधवा से शादी क्यों की। रौनक की इतनी घटिया सोच के बारे में जानकर विभा को घृणा सी महसूस हो रही थी। वह अपने आंसू पोंछ कर उठ खड़ी हुई और कहने लगी, अब मुझे तुम्हारे जैसे घटिया इंसान के साथ नहीं रहना है। रौनक व्यंग से मुस्कुराते हुए बोला, तो कहाँ जाओगी तुम? क्या कहोगी तुम लोगों से? कोई तुम्हारी बात पर यकीन नहीं करेगा, क्योंकि दुनिया के सामने मैं अपनी भाभी का प्यारा भाई हूँ। यदि तुमने हमारे रिश्ते पर उंगली उठाई तो तुम्हारा जीना ही मुश्किल हो जाएगा। अगर तुम मुझे छोड़कर मायके गई तो दुनिया वाले तुम्हें जीने नहीं देंगे, तुम्हें तलाकशुदा कहकर चिढ़ाएंगे। मेरे साथ यहाँ आराम से रहो और जो कुछ चल रहा है उसे आंख बंद करके नज़रअंदाज करो, क्योंकि कोई भी तुम्हारी इस बात का यकीन नहीं करेगा। विभा कुछ नहीं बोली और चुपचाप कमरे से बाहर निकल गई। विभा सीधे अपने ससुर दीनदयाल जी के कमरे में पहुंची। उसने कुछ नहीं कहा, बस अपना मोबाइल निकालकर एक वीडियो चला दिया। वह वीडियो देखते ही दीनदयाल जी गुस्से से कांप उठे। उन्होंने तुरंत ही नयनतारा और रौनक को अपने कमरे में बुलाया और वह वीडियो दिखा दिया। विभा ने उन दोनों को कमरे में देखते ही उन दोनों की करतूत रिकॉर्ड करनी शुरू कर दी थी और अब उसके पास पक्का सबूत था।
कि वह सच बोल रही है। वह वीडियो देखते ही नयनतारा और रौनक के चेहरे का रंग फीका पड़ गया। दीनदयाल जी गुस्से में चीखते हुए बोले, अब बताओ तुम्हें इस गलती की क्या सजा दी जाए? दोनों अपराधी की तरह सिर झुकाकर उनके सामने खड़े थे। दीनदयाल जी विभा के सामने शर्मिंदा हो उठे थे। उन्होंने हाथ जोड़ते हुए कहा, छोटी बहू, मुझे माफ़ कर देना। मुझे नहीं पता था कि ये लोग इतने घटिया हैं। इस चक्कर में तुम्हारी ज़िंदगी भी बर्बाद हो गई। कहते कहते उनकी आंखों से आंसू बहने लगे। तो विभा तड़प उठी और कहने लगी, बाबूजी, इसमें आपकी कोई गलती नहीं है। कुछ लोग इतने घटिया होते हैं कि उन्हें ना तो खुद के मान सम्मान की परवाह होती है और ना ही वह दूसरों की भावनाओं की परवाह करते हैं। बोलते बोलते वह भी रो पड़ी। दीनदयाल जी कहने लगे, बहू, अब तुम जो फैसला लोगी मुझे मंजूर होगा। विभा कहने लगी, बाबूजी, मैं अब इस घर में एक पल भी नहीं रह पाऊंगी। दीनदयाल जी गंभीर सी आवाज़ में बोले, गलती किसी और ने की है तो तुम यह घर छोड़कर क्यों जाओगी? मैं इन दोनों को ही घर से निकाल देता हूँ। यह घर अब से तुम्हारा है बहू, रौनक का नहीं। यह सुनते ही नयनतारा और रौनक के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगी। दीनदयाल जी ने रौनक से कहा कि अगर तुम अपनी भलाई चाहते हो तो अभी और इसी वक्त तुम लोग यह घर छोड़कर चले जाओ। रौनक अब विभा को गुस्से में घूर रहा था, लेकिन वह कुछ कर नहीं सकता था। नयनतारा किसी से नजर भी नहीं मिला पा रही थी। विभा ने धीरे से कहा, बाबूजी, मुझे ऐसे इंसान से तलाक चाहिए। दीनदयाल जी ने कहा, बहू, तुम जैसा चाहोगी वैसा ही होगा। रौनक और नयनतारा को वह घर छोड़कर कहीं और रहने के लिए जाना पड़ा। पूरे समाज में उनकी बदनामी हुई। लोगों को सच्चाई पता चल चुकी थी। रौनक के सारे दोस्त उसका मजाक उड़ा रहे थे कि समझदार और संस्कारी पत्नी के होते हुए भी उसने कितना गिरा हुआ कार्य किया है। दीनदयाल जी ने बेटे के हिस्से की सारी संपत्ति अपनी बहू विभा के नाम कर दी। विभा अपनी बेटी के साथ जिंदगी में आगे बढ़ने की कोशिश कर रही थी। इसके साथ ही वह अपने ससुर जी का भी खूब दिल से सम्मान करती थी और उनका ध्यान रखने की कोशिश करती थी। उधर नयनतारा और रौनक में आए दिन झगड़े होते रहते थे। दोनों ही इस बदनामी का जिम्मेदार एक दूसरे को ठहराते थे। धीरे धीरे दोनों में टकराव होने लगा तो एक दिन नयनतारा ने अपने ही मोहल्ले के किसी दूसरे लड़के को अपने जाल में फंसाया और उसके साथ घर छोड़कर भाग गई। अब रौनक बिल्कुल अकेला पड़ चुका था, तो जीने की कोई आस नहीं रह गई थी और ना ही वह किसी से नजरें मिलाकर जी पा रहा था। वो डिप्रेशन का शिकार हो गया और उसका मानसिक संतुलन बिगड़ गया। एक दिन एक रोड एक्सीडेंट में उसके प्राण निकल गए और इस तरह थोड़ी सी मौज मस्ती के चक्कर में उसने अपनी अनमोल जिंदगी गंवा दी थी। उधर नयनतारा जिस लड़के के साथ भागकर गई थी, उस लड़के ने पहले तो उसका खूब अच्छे से इस्तेमाल किया और उसके बाद उसे एक कोठे पर बेचकर भाग गया। अब नयनतारा के पास भी हाथ मलने के अलावा और कोई चारा नहीं रह गया था। विभा अपने जख्मों को समेटकर अपने ससुर जी और बेटी के सहारे ज़िंदगी जी रही थी, लेकिन अब उसे अपने जीवन में किसी पति की ज़रूरत महसूस नहीं होती थी, क्योंकि कुछ रिश्ते ऐसे घाव दे जाते हैं जिन्हें दोबारा अपने जीवन में लाने की हिम्मत भी नहीं रह जाती है। तो दोस्तों, आपको यह कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरी लिखी हुई और नई कहानियों के लिए kathasanchay चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।